नमस्कार, आप देख रहे हैं एबी न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ आरजे मिश्रा। बिहार की एक अजीब घटना सामने आई है, जहां पर एक दिन पहले दफनाया गया लड़की का शव कब्र से गायब हो गया है। स्थानीय लोग इस बात को लेकर के काफ़ी दंग हैं।
ये घटना जिले के कुशेश्वर स्थान थाना क्षेत्र इलाके से जुड़ी है, जहां दफनाया गया लड़की का शव 24 घंटे के बाद कब्र से गायब हो गया, जिसका बेर पंचायत के कुमारी गांव इलाके से ताल्लुक है। लाश के गायब होने के मामले में सूचना मिलने पर मौके पर परिवार के साथ गांव वाले भी मौके पर पहुंचे और शव को खोजने लगे। मिली जानकारी के अनुसार बेर पंचायत में कुमारी गांव के रहने वाले मोहम्मद जाकिर की 15 साल की बेटी सगीरा खातून विगत 2 महीने से बीमार रह रही थी, जिसके बाद उसकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि लड़की को बुखार था, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। परिवार वालों ने बताया कि इलाज के बाद भी सगीरा को बचाया नहीं जा सका। शनिवार को खातून की इलाज के दौरान मौत हो गई थी, जिसके बाद परिजनों ने गांव के पास ही एक कब्रिस्तान में शनिवार को दफना दिया था। वहीं रविवार को सुबह गांव वाले ने जब कब्र खोदी तो देखा कि कब्र में लाश ही नहीं है, जिसकी सूचना उन्होंने परिजनों को दी, जिसके बाद वहां परिजन पहुंचे, जहां उन्होंने देखा कि कब्र खुदी हुई है और लड़की की शव गायब है। फिर काफी खोजने के बाद करीब कुछ दूरी पर ही झाड़ी में लड़की का शव मिला तो उसे दोबारा कब्र में दफना दिया गया।
ऐसे ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।